वीडियो में बात करेंगे एक और मोटोरोला अपकमिंग फ़ोन के बारे में, जो कि जल्द ही इंडियन मार्केट में देखने को मिलने वाला है। मोटोरोला के बहुत सारे नए फ़ोन भारत में आने वाले हैं, लेकिन यहाँ जिसके बारे में बात करने वाले हैं वो Motorola G9 Plus है। ये स्मार्टफोन बहुत सारे कंट्री में पहले ही लॉन्च हो चुका है, लेकिन इंडिया में फ़िलहाल अभी नहीं आया हुआ है। तो यहाँ हम इसी स्मार्टफोन के बारे में बात करेंगे, कब आपको इंडिया में देखने को मिलेगा, क्या रहेगा इसकी स्पेसिफिकेशन और किस प्राइस में यह लॉन्च होगा। तो स्वागत है टेक नाइनटीन ज्ञान चैनल में। अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि रोज़ाना आपके लिए इसी तरह के नए नए वीडियो लाते रहते हैं। दोस्तों, मोटोरोला के एक के बाद एक नए स्मार्टफोन देखने को मिल रहा है। इसमें कुछ फ़ोन वैल्यू फॉर मनी और कुछ बजट फ़ोन भी हैं और कुछ फ़ोन में आपको ओवर प्राइस में देखने को मिलता है। यहाँ जो मोटोरोला को जी नाइन प्लस जो इंडिया में बी आई सर्टिफिकेशन पर लिस्ट हुआ है, यह इंडिया में बहुत जल्द ही लॉन्च होने वाला है। मोटोरोला के जो फ़ोन होते हैं सभी स्मार्टफोन से अलग होते हैं, क्योंकि इसमें आपको स्टॉक एंड्रॉयड देखने को मिलता है। इस फ़ोन में आपको कुछ भी ब्लोटवेयर देखने को नहीं मिलता है, बिल्कुल क्लीन यूआई के साथ देखने को मिलता है और इस फ़ोन में आपको समय समय पर अपडेट भी मिलते रहता है। अब हम बात करेंगे कि इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में। पहले बात करते हैं इसके डिस्प्ले के। इसमें आपको एक बहुत बड़ा डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जिसका साइज आपको 6.8 इंच है और यह आईपीएस डिस्प्ले है। यहाँ आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को नहीं मिलेगा। और जो लोग वीडियो देखना पसंद करते हैं और जो लोग गेमिंग खेलना पसंद करते हैं उनके लिए फ़ोन अच्छा हो सकता है। यह भी नोच देखने को नहीं मिलेगा। इसमें आपको साइड में पंच होल वाला डिस्प्ले देखने को मिलेगा। अगर हम इसके चिपसेट की बात करते हैं तो इसमें आपको 2.2 गीगाहर्ट्ज़ क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 700 जी प्रोसेसर दिया गया है, जो कि 8 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बना हुआ है। अगर फ़ोन में गेमिंग या मल्टीटास्किंग करते हैं तो फिर भी फ़ोन आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस देने वाला है। यह फ़ोन आपको दो वेरिएंट में मिलेगा, एक चार जी बी प्लस एक सौ अट्ठाईस जी बी और दूसरा छः जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ देखने को मिलेगा। अगर हम इसकी कैमरा की बात करें तो इसमें आपको क्वाड कैमरा का सेटअप दिया गया है। पहली जो सेंसर है चौंसठ मेगापिक्सल और दूसरी एक सेंसर है आठ मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड और एक तीसरी है टू मेगापिक्सल माइक्रो और एक चौथी जो सेंसर दिया गया है टू मेगापिक्सल डेप्थ और इससे आप फोर के वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर हम फ्रंट कैमरा की बात करें तो इसमें आपको सोलह मेगापिक्सल का एच डी आर भी सपोर्ट करता है। अगर हम इसकी बैटरी की बात करें तो इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी दी गई है, जो कि फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट करता है। फ़ोन में आपको साइड में फिंगरप्रिंट दिया गया है, three point five M M jack भी है और इसमें टाइप सी केबल भी दिया गया है। इस वेरिएंट की बात करें तो इसकी कीमत भारत में तेईस हज़ार होने वाला है। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें comment ज़रूर करें। वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि रोज़ाना आपके लिए इसी तरह के नए नए वीडियो लाते रहते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।